नमस्कार दोस्तो और कैसे आप सब उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे से होंगे दोस्तो काफी समय के बाद में ध्रोजावाद के इस तांत्रिक से द्वारा से मुलाकात होने जा रही है और मित्रो आज आपकी सेवा में सीमा कीलन का एक ऐसा मंत्र देने जा रहे हैं जो कि उस मंत्र से आप सीमा कीलन कर दो आपके पास में कोई भी आपति नहीं आएगी आपको कोई जंजट नहीं रहेगा ना कोई नुक्षान होगा भयाजी शातीज भयाजी आप ये बताईए ये मंत्र आपने लिया कहां से था नवस्कार दोस्तो आज हम फिर दोबारा अपने गुरू के साथ हैं और आपको पूरी वो बताते हैं बिधी ये हम ने जो आपको पहले भी बताया था क्या हमारे भुद्र ने व्हें के द्वारा बताया गया मंत्र है बहुत अच्छा दोस्तों इनके एक गुरू थे जो पहले से ये दीछे थे उनका स्वर्गवाश हो चुका है उनके बाद में ये हमारे से मिले और आज हमारे सिस रूप में हमारे शात रहते हैं और आज हमारे जितने भी दर्शक हैं उनके जन हित के लिए एक ऐसा मंतर देने जा रही है इनके साथ पहले भी वीडियो बनाया था जिसमें एक मंतर उसमें भी दिया था और आज फिर एक मंतर हमें इसे जो कि आपके शिवा में हमेशा काम आएगा तो भाया वो शीमा की इलन का मंत्र क्या है एक बार हमारे दर्सकों को बता दीजिए साब साब अच्छरों में और धीरे धीरे बोलना है आपको अच्छा अच्छाowej यह मंत्र है औहाई मनत्र तभी काम करता है जब उसको सिद्ध कर लोगे बिना सिद्ध किये हुए कोई भी मंत्र काम नहीं करता है तो भाया इसको सिद्ध करने की कोई भिधी है तो आप हमारी दर्सकों को बता लीजिए हर मंत्र दीपावली, होली, गिरहन, गंगाजी इन पर सिद्ध किये जाते हैं कोई भी मंत्र हो सवालाहख जाप करने के बाद ही शिद्ध होता है इस मंत्र को सवा लाहखlı करने की बाद सिद्ध होगा ऐसा कोई सोटगर तरीका है जोके एक रात्री में और कुछ ही जाप करके वो सिद्ध हो जाए अब दीपावली तो निकल चुकी है किसी भी अमावस्या को एक रात में और सिद्ध हो जाता एक्या मनमाला में बहुत अच्छा दोस्तों अमावस्या तो हर महा में आती है और आप अमावस्या की रात्री को एक्या मनमाला जाप करके समंत्र को सिद्ध कर सकते हैं इसको प्रयोग करने के लिए क्या तरीका है प्रयोग करने के लिए आप कहीं भी हो इससे पांच कोस तक की सीमा बंद जाती लेकिन उसको सीमा किलन करने के लिए किस चीज की आबस्कता होती है जैसे कोई सर्सों से किलता है अच्छा मिठी करके चार दिसाओं को फैक दो जाएगे और आप उसमें बैठ करके कुछ भी कार कर सकते हैं कोई भी दिक्कत नहीं होगी ये मंत्र इतना प्रभावशाली है दोस्तों जो कि आप एक बार शिद्ध कर लो और पूरा जीवन इस मंत्र के द्वारा फाइदा उठाते रहो इसके अलाबा और कुछ भी आप बताना चाहते हैं हमारे दर्शकों को कि आपको हमारे साथ जुड़ करके कैसा लग रहा है बहुत अच्छा और जितने भी हमारे गुरुजी के सिस्त हैं सभी देख लें और सबको पता है कि गुरुजी कोई जूटी बात नहीं करते हैं भी मिलेगी सट्ट एकी जो भी मंत्र गुरुजी देते हैं या हम दूसरा मंत्र दे रहें कभी प्रेक्टिकल करके देखिए ब्रूकुल सट्ट एक आपको जो भी होगा सठ्ट होगा मित्रो यह जिला फिरुजबाद के हैं और हम जिला हातरस के हैं दोनों ही अलग-अलग जगेके हैं लेकिन ये कहते हैं गुरू और सिश्यका प्यार का नाता जो होता है उस कारल से कभी हम इनके पास पहुंच जाते हैं और कभी ये हमसे मुलाकात करने आ जाते हैं लेकिन जैसे ही आज हमारे पास ये मुलाकात करने आए, तो हमने कहा भाया, जो पुराने आपके गुरू थे, उनका कोई अगर ऐसा मंत्र है, जो के हमारे दर्सकों के काम आए, उनका भला होता रहे, तो आज आपकी सेवा में जो मंत्र बताया है, वो पुराने गुरू का है, वो हमारे गुरू भाई की शमान है, तो मित्रो आप इस मंत्र को एक बार सिद्ध करके और जीवन भर इसका लाब उठाईए, अच्छा भाया, एक चीज और बताएं आप, आप हमारे आश्रम पर गए हैं कभी? जी हाँ, आश्रम पर हम जितना भी सिस्टम कराते हैं, वो आपको कैसा लगता है, बहुत अच्छा, अभी पल्लागाउ आश्रम पर हम रुक के आए हैं, वहाँ पर भी लोग दिच्छित हुए थे, उन्हों को साधना कराई थी, बहुत अच्छी प्रकिरिया है, और सही बि भी हुआ है, सब को अनभव करा के वेजते हैं, वहाँ से, उस तरीके से सायद कोई तांत्री कराता हो, यह मुझे नहीं पता, हालां कि कोई नो कोई जब इस लाइन में उतरता है, तो कुछ न कोई सिस्टम तो बना के तयार करता है, लेकिन मैं अपने बारे में बता सकता कि मेरा जो सिस्टम है, मैं किसी के साथ में धोका धड़ी का काम नहीं करता हूँ, ना किसी को गुमरा करने का काम करता हूँ, मेरा कार सिधा सिधा ये है, कि भाई जितने भी मेरे सादक जोड़े हुए हैं, उन सभी को आभास हो, उनको शक्तिया प्राप्त हों, और वो भी संचालक है रविंद बस जी वो बक्तावर पर गाउं में बलाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन आपको पता है कि यह कहीं सेटी में या किसी गाउं के मकान में रहकर के यह किरिया नहीं होती हैं यह किरियां समशान में होती हैं या जंगल में होती हैं या कहीं आस्रम में होती है तो अब की बार में थोड़ा सा प्रावलम आ रही है आश्रम पर आगे देखते हैं जैसे ही मौका लगेगा वहां का सिस्टम थोड़ा सुधार होगा तो हम अबस से अगली बार कोसिस करेंगे और जितने भी अब की बार हम पल्ला गाउ में बुलाएंगे उन सभी से हमारा कहना है कि भाया वहां पर काटन किरिया वाला कोई भी ब्यक्ति ना आए जो कि बली का सिस्टम जो है इसी से थोड़ा मत्विद हुआ है वहां पर बली का सिष्टम हम वहां नहीं रखेंगे और सिधा-सिधा दीछित कराके लोगों को साधनाय करा सकते हैं चाहे हो तामशीक करें या फिर शात्विक करें लेकिन जो अपनी समस्यां लेकर के आते हैं और उनके समस्याओं में जो काटन किरिया की जाती है जिसमें मुरगार बकरे की बली दी जाती है वसे शुष्टंत से थोड़ा सा मामला भिगड़ गया है तो उसका हम सुधार करके और आगे जल्द से जल्द आपको सूचित करेंगे कि हम दिल्ली पला गाउं आश्रम पर कब पा रहे हैं तो मित्रों आज के लिए बस इतना ही फिर मिलतें एक नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार नमस्कार दोस्त